हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं लेकर के आई हूँ आपके लिए दृष्टि पब्लिकेशन की, दृष्टि विजन की एक क्विक बुक जो कि इंडिया को और विश्व के भूगोल को कवर करती है। ठीक है, इंडिया की ज्योग्राफी भी है इसमें दी हुई और विश्व का भूगोल भी दिया हुआ है, जो Competitive exam के लिए बहुत ही बढ़िया बुक है। और जिन बच्चों ने डिस्क्रिप्टिव पेपर देना है, ठीक है, छोटे छोटे क्वेश्चंस के जिनको छोटे छोटे आंसर्स चाहिए और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन चाहिए, I recommend this book. ठीक है, तो आइए चलते हैं इस बुक का देखते हैं रिव्यू। और ये बुक हमें अमेज़ोन पे अवेलेबल है और इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। ठीक है, तो देखते हैं सबसे पहले भारत का भूगोल और उसके क्या क्या कंटेंट है। भारत और विश्व का भूगोल की ये बुक है दृष्टि पब्लिकेशन की, जैसे कि दिया हुआ है इसमें। तो इसके कंटेंट में क्या क्या है उसको डिस्कस करते हैं। सबसे पहले जो भारत का भूगोल है इसमें दिया है, उसमें जो मेन जो इंडिया से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है, जो भी Competitive exam में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जैसे भारत का एक सामान्य परिचय, ठीक है, और भौगोलिक भूगर्भिक संरचना, भू आकृतिक प्रदेश, अपवाह तंत्र, मृदा, ठीक है, जितने भी मेन जो जनसंख्या एवं नगरीकरण, ठीक है, जो भी मेन टॉपिक्स होते हैं, प्रजातियां एवं जनजातियां, आपदा प्रबंधन, ठीक है, ये सब इस बुक में दिया हुआ है। ठीक है, राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों से रिलेटेड जो भी एक जनरल इन्फॉर्मेशन होती है भारत की, वो दी हुई है। अब बात करते हैं विश्व का भूगोल की। विश्व के भूगोल के बारे में क्या दिया है। विश्व के भूगोल में इसमें जो ज्योग्राफी है, जो physical geography के जो टॉपिक्स हैं, ब्रह्मांड एवं सौरमंडल, ठीक है, पृथ्वी की उत्पत्ति, पृथ्वी की गतियां, ठीक है, वायुदाब, ठीक है, उसके बारे में, जलवायु प्रदेश, प्रादेशिक भूगोल, ठीक है, महाद्वीप एवं महाद्वीपीय संरचना, जितनी भी स्थलाकृति है, चट्टानें हैं, मृदा है, जो भी physical geography के टॉपिक्स हैं वो सब इसमें बहुत डिटेल में दिए हुए हैं। चाहे इसमें लिखा विश्व का भूगोल है, लेकिन इसमें विश्व के एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं उन्होंने इनके लिए और उनको डिस्कस किया है। तो जिन बच्चों ने अब स्टडी करनी है इंडिया की भी और जनरल ज्योग्राफी को भी स्टडी करना है, उनके लिए ये बुक बहुत ही बढ़िया बुक है। ठीक है, तो आइए देखते हैं। जैसे कि देखिए, आपको इंडिया की ज्योग्राफी दी हुई है, बहुत डिस्क्रिप्टिव दिया हुआ है, छोटे छोटे डायग्राम्स के रूप में, कलर्ड उसके रूप में, और जल्दी से जिन्होंने पेपर की तैयारी करनी है और क्या है रेड क्लिफ रेखा क्या है, मैकमोहन रेखा क्या है, उन सब के बारे में डिटेल में दिया हुआ है। और पीछे इसमें ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस भी दिए हुए हैं जो आपको UPSC के पेपर्स में पहले आ चुके हैं। ठीक है, उससे भी आपको मदद मिलेगी। जोलॉजिकल संरचना के बारे में, जो भी इंडिया की, जितनी भी इंडिया की जो भी इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उन सभी को इस बुक ने टच किया है, कवर किया है। ज्योग्राफिक रीजन्स कौन कौन से हैं, जैसे कि नॉर्दर्न प्लेन्स है, नॉर्दर्न हिमालयाज है, ठीक है, उसके बारे में उसके मैप वर्क है, उस मैप वर्क के माध्यम से बताया गया है। जितनी भी मेन ऊंची चोटियाँ हैं हिमालय की, उसके बारे में बताया गया है। ठीक है, तो इस प्रकार से इस बुक में डायग्राम्स की मदद से और टेबल्स आप देख पा रहे हैं, टेबल्स की मदद से नदियों के बारे में देखिए, नदियों का टॉपिक है उसके बारे में डिस्क्रिप्टिव बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है। जिन्होंने फटाफट इंडिया को कवर करना है, थोड़ा टाइम है और इतना ज़्यादा समय नहीं है, जैसे सॉइल्स का टॉपिक है, सॉइल्स के बारे में पूरी डिटेल में बताया हुआ है कि कौन कौन सी मृदा की संरचना है, किस प्रकार से डायग्राम्स के माध्यम से। तो जिनके पास समय भी कम है और जो सिर्फ एक ही बुक खरीदना चाहते हैं ज्योग्राफी की तैयारी के लिए, देखिए पीछे डिस्क्रिप्शन को, तो उनके लिए ये बुक बहुत ही बढ़िया है। वाटर रिसोर्सेज का टॉपिक है, जो भी इंडिया के जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, जो भी इंडिया के टॉपिक्स हैं उन सबको, मिनरल रिसोर्सेज हैं, जो भी खनिज संसाधन की जो पेटियाँ हैं उनके बारे में बताया गया है। विद राज्यवर इसका डिस्क्रिप्शन दी गई है कि प्रमुख क्षेत्र कौन से हैं, कहाँ कहाँ पे पाई जाती हैं, मिनरल बेल्ट कहाँ कहाँ पर है, कहाँ पर आयरन ओर है, ठीक है। ये देखिए जैसे दिया है आयरन ओर कहाँ पे पाया जाता है, कोयला कहाँ पे पाया जाता है, हीरा, डायमंड, ये जो भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं कि राज्य के हिसाब से कौन सा राज्य जो है वो कोयले में नंबर 1 पर है, सोने कहाँ पर पाया जाता है, उसके खानों के नाम, राज्यों के नाम बहुत बढ़िया तरीके से, बहुत ही बढ़िया तरीके से इसमें डिटेल में दिए हुए हैं, ठीक है। ट्रांसपोर्टेशन के बारे में अब बात करते हैं, इसका जो सेकंड पार्ट है ये आ गया आपदा प्रबंधन, भारत में कहाँ कहाँ पे भूकंप आते हैं और उनको डायग्राम्स के माध्यम से बहुत अच्छे से डिटेल में बताया गया है, ठीक है, कौन कौन सी आपदाएँ हैं और उनके बारे में। अब ये आ गई यूनिट। अब इसका जो दूसरा पार्ट है बात करते हैं उसके बारे में, ठीक है। जो सेकेंड पार्ट है ये आ गया भूगोल। फर्स्ट टॉपिक इसका है भूगोल और भूगोल की उत्पत्ति एवं विकास, ठीक है। भूगोल का मतलब कहाँ से ओरिजिन हुआ और इसकी जो सोलर सिस्टम, जो भी physical geography के जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, देखिए सोलर सिस्टम के बारे में डिटेल में बताया गया है इसमें, ठीक है। उसके बाद आ गया जलमंडल, जो हमारे पृथ्वी के अंदर के जितनी भी हलचलें हैं, भूगर्भिक हलचलें, उनके बारे में डिटेल में बताया हुआ है इस बुक के अंदर। कौन कौन से युग हुए उसके बारे में, मोशंस ऑफ the earth, ठीक है, पृथ्वी की गतियां कौन कौन सी हैं, रेवोल्यूशन, जो भी physical geography के टॉपिक हैं, लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड क्या हैं उनके बारे में। तो physical geography के तो टॉपिक्स को बहुत बढ़िया तरीके से ये देख पा रहे हैं आप, डायग्राम की मदद से बहुत ही बढ़िया तरीके से इसमें एक्सप्लेन किया गया है। अर्थक्वेक, सुनामी, वोल्केनो, जितने भी टॉपिक्स हैं physical geography के, उनको छोटे छोटे डायग्राम्स के माध्यम से और मैप्स के माध्यम से बहुत ही बढ़िया तरीके से एक डिस्क्रिप्टिव, एक शॉर्ट में लिखा गया है, ताकि जो बच्चे जल्दी से जल्दी तैयारी करना चाहते हैं और ज्योग्राफी की सिर्फ एक ही बुक खरीदना चाहते हैं, जैसे मूवमेंट्स और कॉन्टिनेंट्स ऑफ the earth, जो हमारे महाद्वीप हैं, महाद्वीपों का उदय कैसे हुआ, पेंजिया था उसको वो कैसे अलग अलग हुआ, उस सब के बारे में, अर्थ के मूवमेंट्स के बारे में, टोपोग्राफी के बारे में, जितनी भी ज्योग्राफी के टॉपिक्स हैं बहुत ही बढ़िया तरीके से डायग्राम्स के माध्यम से एक्सप्लेन किया गया है। I recommend this book for all the competitive exams जिन्होंने ज्योग्राफी को एज ए सब्जेक्ट लिया है। एक जनरल ज्योग्राफी के क्वेश्चंस हर सब्जेक्ट में, हर पेपर में, पटवारी है या कोई आपका कमीशन का पेपर है उसमें पूछे जाते हैं। तो अगर आप एक ही बुक लेना चाहते हैं, जैसे देखिए रॉक्स का टॉपिक है, अगर आप एक ही बुक लेना चाहते हैं तो उसके लिए I recommend this book, क्योंकि इसमें इंडिया की ज्योग्राफी एज वेल एज जो जनरल ज्योग्राफी है इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ वर्ल्ड वो दिया है बहुत ही बढ़िया तरीके से।
ऑल इन ऑल ये बुक बहुत अच्छी है और अमेज़ॉन पे उपलब्ध है और मैंने अपनी डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक डाला है, आप वहाँ से भी ख़रीद सकते हैं बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है। तो ये बुक बहुत बढ़िया है। सिर्फ एक जो नेगेटिव पॉइंट मुझे जो इस बुक में दिखा कि इसमें जो ये डायग्राम्स हैं इनको एक्सप्लेन तो बहुत अच्छे से किया है, कलर्ड भी इन्होंने यूज़ किए हैं, लेकिन उसके जो अंदर का फॉन्ट है वो बहुत छोटा है, ठीक है। फॉन्ट बहुत छोटा है जिसको थोड़ा सा पढ़ पाने में डिफ़िकल्टी होगी। अगर कोई जिसका चश्मा लगा है, जिसका आंखों का नंबर बड़ा है, वो इसको पढ़ पाने में थोड़ा सा मुश्किल होगी उसे। बाकी ऑल इन ऑल ये book at a glance geography को पढ़ने के लिए, देखिए ओशन करंट्स के बारे में हर टॉपिक इस बुक में, देखिए आप, मैंने पहले भी आपको एक्सप्लेन किया, हर टॉपिक इसमें कवर किया है ज्योग्राफी का। कोई भी ऐसा टॉपिक नहीं है जिसको कवर नहीं किया है। जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के अकॉर्डिंग जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो सभी के सभी कवर किए हैं। तो ऑल इन ऑल ये एक अच्छी बुक है और अमेज़ॉन पे उपलब्ध है। और अगर आपने एक ही बुक लेनी है ज्योग्राफी के लिए जिसमें आपका इंडिया की ज्योग्राफी और वर्ल्ड की ज्योग्राफी दोनों जो physical geography है वो कवर होती है, तो I recommend this book and this is a very good book for all the competitive exams, ठीक है। तो मिलते हैं जल्दी एक और नई बुक के रिव्यू के साथ। Till then, good bye.